हमारी आंखें खुल गई। हम तो कहते हैं इस देश के अंदर हर हफ्ते ऐसी पिक्चर रिलीज होनी चाहिए। ये फिल्म नहीं है, मूवी नहीं है, ये सच्चाई है इस देश की, जो इन गांधी की औलादों ने, इन जिन्ना की औलादों के साथ मिलकर हम देशवासियों से छुपा के रखा।
तो गाइस केरला स्टोरी ने पठान मूवी को पीछे छोड़ दिया। हाँ मतलब हज़ार करोड़ नहीं कमाए हैं। पूरी वीडियो देखो, बताता हूँ। देखो, हर मूवी का एक कलेक्शन ग्राफ बनता है जिसमें फर्स्ट, सेकंड और थर्ड डे का कलेक्शन काफ़ी अच्छा माना जाता है और संडे का कलेक्शन तो भाई जान फाड़, अगर मूवी की हाइप है तो भाई बहुत अच्छा कलेक्शन होता है। बट केरला स्टोरी मूवी के मामले में ये चीज़ें उल्टी चलती हुई नज़र आई हैं। मूवी ने गुजरते दिनों के साथ अपना कलेक्शन को गिराया नहीं बल्कि और ज़्यादा बढ़ाया है, और ये कहीं ना कहीं सक्सेसफुल हुआ है लोगों के वर्ड ऑफ माउथ के प्रमोशन से, और इस चीज़ से भी कि लोग जो इसको मूवी को प्रोपेगेंडा शो करने की कोशिश कर रहे हैं, प्रूफ मांग रहे हैं, यार तुम लोग भाड़ में जाओ यार, तुम लोगों के बारे में तो बात ही नहीं करनी। बाकी देखो मूवी के बारे में बताया जाए तो यार ये मूवी ऑलरेडी सेल्फी और शहजादा मूवी के लाइफ टाइम कलेक्शन को पीछे छोड़ चुकी है और अभी आगे और ज़्यादा कमाने वाली है। डे बाय डे मूवी का कलेक्शन गिरता है, वीकेंड में मूवी अच्छा कमाती है बट आगे जाके हर मूवी का कलेक्शन थोड़ा थोड़ा गिरने लग जाता है। बट वीक डेज में बहुत कम पैसा कमाती हैं। बट यहाँ पे उल्टा सीन ये हो रहा है कि यार मंडे को मूवी ने पैसा कमाया, ट्यूसडे को उससे ज़्यादा कमाया, वेनसडे को उससे ज़्यादा कमाया। और देखो ये सारे वर्किंग डेज होते हैं तो यार इसमें नहीं आती ऑडियंस देखने के लिए। बट इस मूवी के मामले में शायद चक्कर कुछ और है। अगर इस मूवी के सिर्फ नाइन्थ डे का कलेक्शन की बात की जाए तो यार नाइन्थ डे पर पठान मूवी ने जितना पैसा कमाया था उससे ज़्यादा पैसा छापा है इस मूवी ने। मूवी का बजट अभी कंफर्म नहीं करा है बट अजम्पशन है कि 20 से 40 करोड़ तक का इस मूवी का बजट होगा और इस मूवी ने एक वीक के अंदर अपने 100 करोड़ का आंकड़ा कंप्लीट कर लिया है। लास्टली अपने भाईजान की मूवी किसी का भाई किसी की जान का लाइफ टाइम कलेक्शन था 110 करोड़, मतलब अभी भी मूवी चल रही है बट अभी तक 110 करोड़ कमाए हैं। बट केरला स्टोरी ने उसको भी पीछे छोड़ा है और एक करोड़ अभी तक ये मूवी कमा चुकी है और अभी आगे और बढ़ने वाले हैं। अब देखो कहीं ना कहीं रीज़न ये भी है कि सच चाहे कितना भी कड़वा हो बट अगर लोगों को सुनने को मिलता तो भाई सुनते सब हैं। पर खैर कंट्रोवर्सी वाली बात छोड़ते हैं, इसके बारे में तुम्हारे अपने विचार तुम कमेंट्स में बता सकते हो। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और ऐसी वीडियोस के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लो। केरला स्टोरी से रिलेटेड अगर और वीडियोस देखना चाहते हो तो मेरे ये तीन वीडियोस देख सकते हो, सबके लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।
अल्लाह को नहीं मानोगे तो सब मर जाओगे। ये फिल्म का नाम ना दे, ये फिल्म नहीं, ये भारतीयों के लिए रूह कपा देने वाली सच्चाई है।
पर आज ये मूवी देश की बेटियों को, बहनों को और माताओं को देखनी बहुत जरूरी है।
The Kerala story जैसी मूवी देखे, ये जो काले टेंट के पीछे लोगों को, हमारी बहन बेटियों को बरगला के जिहाद, जिहाद बेच बेच के जो भी किया जा रहा है ना, वो सब चीज को Expose करने का काम इस मूवी ने किया है।
बहुत अच्छी मूवी है। इस्लाम की क्या सच्चाई है, इन जिहादियों की क्या सच्चाई है, बहुत अच्छे तरीके से बताई गई है।